आज Raj Kitchen recipe बनाएंगे सिंपल आलू की सब्जी, नो लहसुन नो प्याज और नो तामझाम, मस्त एकदम मसालेदार बनेगी। जो लहसुन प्याज खाते हैं वो भी तारीफ करेंगे, जो लहसुन प्याज नहीं खाते हैं वो भी तारीफ करेंगे। ऐसी शानदार रेसिपी, पर उसके लिए आपको नए आलू ही चाहिए। और मेरा ट्विस्ट तो जाने जाने वाला है, एक सीक्रेट सामग्री लास्ट में डालेंगे, ओहो या बीच में डालेंगे, मजा ही आ जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर हमने लिए हैं 6 मीडियम साइज के आलू, इनका वजन है 600 ग्राम। इनको क्या करना है, इनको कुछ नहीं करना है दोस्तों, इनके साथ एक काम करना है, इनकी जो जिंदगानी है वो है पानी। बिना पानी के ये उग नहीं सकते और बिना पानी के ये साफ नहीं हो सकते। तो एक आलू, दो आलू, अरे कहाँ गया, दो आलू, तीन आलू, चार आलू, पांच आलू और ये 6 आलू। अब क्या करना है, पानी है जिंदगानी, इसके बिना नहीं किसी की कहानी। ये आ गया पानी वापस, ये लीजिए। अब इसको ऐसे रगड़ रगड़ के धोना है, ये देखिए रगड़ रगड़ के। अगर सारे हरे आलू भी होंगे ना तो भी टेस्टी बनेगी, कड़वापन बिल्कुल नहीं आएगा। ये देखिए हरा आलू है ना तो भी नहीं आएगा। तो इसको ऐसे रगड़ रगड़ के धो लेना है। ये है देखिए, अगर इस पर कुछ ज़्यादा मिट्टी चिपकी है तो नाखून का इस्तेमाल करके साफ करके यहाँ डाल देना है। ये देखिए क्या बात है, ओए होए होए, बिना लहसुन बिना प्याज, ओहो मज़ा ही आ जाएगा आज तो। क्योंकि बहुत दिन हो गए थे दोस्तों मैंने अपने चैनल पे बिना लहसुन प्याज वाली कोई सब्जी या रेसिपी नहीं डाली है। तो मैं आज बहुत दिन हो गए तो मेरे को लगा यार डालनी चाहिए, क्योंकि उनका भी ख्याल रखना चाहिए जो लहसुन प्याज नहीं खा सकते हैं। चलिए फटाफट से, पर जो लहसुन प्याज नहीं खाते ना उनके लिए भी अभी एक चीज़ है कि वो लहसुन प्याज के अलावा एक चीज़ और नहीं खाते हैं। चलिए वो बताने वाला हूँ आपको वीडियो में, तो वीडियो में बने रहे लास्ट तक, और आइडिया भी बताने वाला हूँ। ये है देखिए 3 आलू धुल गए हैं, छिलका हमें छीलना नहीं है अगर आप चाहें। और मैंने ये भी सुना है कि जो लहसुन प्याज नहीं खाते हैं वो आलू भी नहीं खाते, तो भाई उनका मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, मैं उनका कुछ नहीं कर सकता हूँ दोस्तों, क्योंकि जो लहसुन प्याज नहीं खाते वो आलू भी नहीं खाते, मैंने ये सुना है। किस किस को इस बारे में पता है नीचे कमेंट बॉक्स में बोलो, बताओ, क्योंकि कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा कीड़े आलू में होते हैं, भले ही इसमें कीड़े दिखते नहीं है पर सबसे ज़्यादा कीड़े आलू में होते हैं। ऐसा क्यों बोलते हैं लोगों दोस्तों, लोग ऐसा क्यों बोलते हैं दोस्तों, ये मेरे को फटाफट यार कमेंट बॉक्स में बता दो। और अगर आप ऐसे ही हो कि आप बाकी रेसिपी खा लोगे पर आलू नहीं खाओगे, चाहे बिना लहसुन प्याज के हो चाहे लहसुन प्याज के साथ हो। ये है देखिए, ये भी साफ हो गया। ये इधर अभी टेढ़े टेढ़े आलू आ रहे हैं, आड़े टेढ़े आलू आ रहे हैं, पर ये तो मेरे पापा ने ला के दिए मुझे, मैं खरीद के लगा था, एक साइज़ के आलू खरीद के लेके आता, यानी छांट के लेके आता। ये देखिए ये आलू हो गए अच्छे से धुल गए। अरे यार ये तो हटाना ही पड़ेगा ना। ये देखिए आलू धुल गए हैं। अब क्या करना है, में कुकर चाहिए, ये रहा कुकर, ये गया आलू, एक आलू, दो आलू, तीन आलू, चार आलू, पांच आलू और ये छह आलू। और आलू उबालने का एक तरीका है, बताता हूँ आपको। कभी भी पानी नहीं निकलेगा, सीटी में से पानी कभी नहीं निकलेगा। आलू हमेशा हल्के से पानी में पूरे नहीं डूबने चाहिए। अगर पूरे डूब गए ना आलू तो क्या होगा, पानी बाहर आएगा आएगा। देखिए थोड़े से पानी के ऊपर रहने चाहिए। गैस देखिए हाई फ्लेम पर है, एक उबाली आने देते हैं इसमें। ये देखिए दोस्तों हल्की हल्की उबाली आ गई। ये धनिए के डंठल डाल के देखना, मजा आ जाएगा। एक छोटा चम्मच हींग, आधा चम्मच हल्दी, आलू का टेस्ट बढ़ जाता है इससे, और आधा चम्मच नॉर्मल नमक। उबाली भी आ गई है, लगा देते हैं यार ढक्कन पहली फुर्सत में। गैस हाई फ्लेम पर है, हाई फ्लेम पे लगाएंगे एक सीटी और फिर एक सीटी लगाएंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर। तो हाई फ्लेम पे लगा लेते हैं, दिखाने वाला नहीं है दोस्तों, आप ऐसा ही करना। उसके बाद गैस नहीं निकालनी है इसकी। एक सीटी हमने हाई फ्लेम पे लगा ली है और अब लो फ्लेम पे आने वाली है। एक्सपोर्ट क्वालिटी में लो फ्लेम पर एक सीटी और। आजा भाई, वेट करेंगे ना तो नहीं आएगी, और वेट नहीं करेंगे तो फटाफट आ जाएगी। पता नहीं ऐसा क्यों होता है दोस्तों। गैस भी देख लीजिए आप, बिल्कुल लो फ्लेम पर है। सीटी को आपको नीचे नहीं करना है, अपने आप नीचे होने देना है। एक सीटी मैं सोच रहा हूँ एक हाई फ्लेम पे और ले लेते हैं, फटाफट आ जाएगी दोस्तों। पर वेट करें तो शायद नहीं आएगी, टाइम लगाएगी। देखते हैं कितनी देर में आती है। बिल्कुल लाइव है दोस्तों, कोई कटिंग नहीं है। और आपको कमेंट करना है कितनी देर में आई।
गैस कर दी है बंद। जब तक कुकर में से गैस निकल रही है तब तक बताते थे सामग्री। इतनी सारी सामग्री चाहिए। लहसुन और प्याज नहीं है दोस्तों, लेकिन अगर इतनी सामग्री नहीं डालोगे ना तो लहसुन प्याज की याद आएगी। जो लहसुन प्याज नहीं खाते हैं उनका तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, लेकिन जो लहसुन प्याज खाते हैं उनको भी मजा आना चाहिए। हो गया ना बैलेंस। तो यहाँ पर चाहिए हमें हरी मिर्च, 4 हरी मिर्ची है, हमने रफली काट ली है। यहाँ पर थोड़ी सौंफ ज़्यादा है, कम करते हैं। ये देखिए दरदरी कुटी हुई सौंफ इतनी डालनी है, ठीक है, यानी कि इसकी आधी, ठीक है। उसके बाद भुनी हुई अजवाइन एक छोटा चम्मच, बिल्कुल एक छोटा चम्मच, एक काफ़ी बड़ा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच राई, 4 लौंग, 3 इंच अदरक टुकड़ों में काट लिया है। यहाँ पर हमें चाहिए 3 नहीं दो तेज पत्ते, 10 काली मिर्च, और यहाँ पर चाहिए हमें कश्मीरी लाल मिर्च एक बड़ा चम्मच, 5% तीखी होती है, आधा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च, और धनिया पाउडर। तो दोस्तों देखो इतना भर के चाहिए, इतना चाहिए। उसके बाद इतना और चाहिए, इतना। उसके बाद में काला नमक चटकारे के लिए एक छोटा चम्मच, और सी सॉल्ट यानी नॉर्मल नमक जो भी आपको मिले वो स्वाद अनुसार। यहाँ पर हमने बना लिया है टमाटर, 3 टमाटर का पेस्ट लिया, मतलब 3 छोटे टमाटर लिए थे, छोटे बिल्कुल छोटे, उनका पेस्ट बना लिया। और ये देखिए बीज और छिलका निकाल के, बीज यहाँ है और छिलका हमने फेंक दिया। यहाँ पे 15 से 20 छोटे पुदीने के पत्ते, ये है सीक्रेट सामग्री जिससे मज़ा आ जाएगा। उसके बाद हमें यहाँ चाहिए भुनी हुई कसूरी मेथी, आधा चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी और क्रश करके छान कर। और यहाँ पर चाहिए एक छोटा चम्मच ड्राई पुदीना, तो पुदीना ये भी चाहिए और ये भी चाहिए, दोनों का स्वाद अलग होता है। ये सीक्रेट सामग्री लास्ट में डालेंगे। अब हम कुकर को क्या करते हैं, उठा कर लाते हैं और देखते हैं। पहले तो देखते हैं, ओहो पूरी गैस निकल गई है। गैस खुद को नहीं निकालनी, अपने आप निकल जानी चाहिए। चलिए सामग्री को साइड में हटाते हैं और बनाते हैं बिना लहसुन प्याज के आलू की मस्त मसालेदार सब्जी। ये देखिए दोस्तों, 3 छोटे साइज के टमाटर इसमें पीसे थे हमने, लेकिन साफ नहीं किया, तो साफ करना भी नहीं है ना। सबसे पहले इतना सारा जीरा लिया है दोस्तों, आधा जीरा डाल देंगे, ये आधा जीरा, इतना बचा लेंगे। देखिए लौंग डाल देंगे, काली मिर्च डाल देंगे। मुंह में आती है ना, मुझे पसंद नहीं है दोस्तों, सच बता रहा हूँ। हरी मिर्ची डाल देंगे। उसके बाद में ये अपने फ्रेश पुदीने के पत्ते डाल देंगे। क्या बात है, एक नंबर। ओहो, थोड़ा सा, थोड़ा सा नहीं, अभी हम करेंगे ओरा सा। तो दोस्तों वेट करो, मैं थोड़ा सा एक काम कर रहा हूँ, वेट करो वेट करो। ये लेना है और ये जो बीज निकाले इसका रस डाल देना है। टमाटर क्या और क्या है, ये लीजिए। अब क्या करना है, कुछ नहीं करना दोस्तों, ड्राई पुदीना भी डाल देना है इसमें। ड्राई पुदीना भी गया। बस अब क्या करना है, अदरक डालना है, ये अदरक और बिल्कुल थोड़ा सा पानी और बना लेना एकदम महीन पेस्ट। ये अरे निकल भाई, ये देखिए पेस्ट बना लिया है। हल्का सा दरदरा, हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा बन गया ना, लिक्विड नहीं बना, पेस्ट बना है। हटाते हैं। कुकर जी आओ, कुकर जी, तो कुकर जी का हटाते हैं ढक्कन। आय हाय, ये तो स्वाद और फ्लेवर बढ़ जाएंगे जो चीजें डाली है। क्या करेंगे हमारे आलू, आय हाय, विथ हरा धनिया थोड़ा सा आ गया है, पूरा नहीं लेना है, ये यहाँ पे निकाल देंगे, इसको हटा देते हैं साइड में। आलू देखिए गर्मा गर्म आलू हैं, स्वाद और फ्लेवर तो आएगा ना। और अब क्या करेंगे हम, अरे भाई साहब हमारी सुंदर सुशील कढ़ाई, गैस को करते हैं ऑन। कढ़ाई को होने देते हैं गरम, क्योंकि अभी तो ठंडी है ना, गरम होने देते हैं। क्या कहते हो दोस्तों, सुंदर सुशील कढ़ाई में कैसी लग रही है सुंदर सुशील? अरे 4 चम्मच तेल डाल देते हैं, 2 ऑयली वाले मेन्यूज डालें, पिज्जा डालें और मजे करें, क्योंकि तेल से ही सारी बीमारी, और रिफाइंड ऑयल ही है, शुद्ध मूंगफली का ऑयल है, यानी तेल है यार दोस्तों। तेल को अच्छे से गर्म होने देना है। अब राई, बाकी बचा हुआ जीरा दोस्तों। आय हाय, इसको बोलते हैं मजा आता है यार। ये तेल के साथ में जीरा और राई रोमांस करते हैं, तड़कते हैं ना यार, मजा आ जाता है। गैस देखिए, गैस देखिए लो फ्लेम पर। अब क्या करना है, आलू, अब राई और जीरे के साथ में आलू करेंगे रोमांस। तो रोमांस करने देते थोड़ा सा। गैस तो वैसे ही लो फ्लेम पर देखो, तो लो फ्लेम पर रोमांस करने दो। जैसे ही हल्का सा रोमांस कर ले, इनका रोमांस खत्म कर देना है ऐसे। ए रोमांस खत्म, आय हाय, ये रोमांस खत्म इनका। बहुत कर लिया यार, 2-3 मिनट बहुत है यार रोमांस करना। ये देखिए थोड़ा सा रोमांस करो यार, अभी ज़्यादा रोमांस को क्या नज़र लग जाती है दोस्तों। और ऐसे करने के बाद मिला लेना है। अब आपको लग रहा है इतने मोटे आलू, अरे इतने मोटे नहीं, और छोटे करेंगे। आप चाहे तो मोटे भी रख सकते हैं मुझे, और आप चाहे तो छिलका भी छील सकते हैं। बॉईल करने के बाद तो छिलका छील सकते हैं। आए हाय, ये है। अब क्या करना है दोस्तों, अब डालनी है हींग। आधी डालने के बोला था ना, ये लीजिए आधी सौंफ दरदरी कुटी हुई मिलाते हैं। गैस को हाई फ्लेम पर करते हैं। हाई फ्लेम पर सौंफ को पकाना जरूरी है, वरना क्या होगा, सब्जी मीठी मीठी लगेगी दोस्तों, और कुछ नहीं है। आए है, क्या बात है। अच्छा इतना काम हो गया, अब जो मेन काम तो बच गया ना दोस्तों। ये पेस्ट बनाया था ना, ये डाल देंगे, मिला लेंगे। एक प्रॉब्लम है दोस्तों, ये देखिए इसमें बचा है और ढक्कन में भी बचा है। तो क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे 50 ml, और ये लीजिए भाई साहब मिला के ओए होए डाल देंगे।
मिला लेते हैं। अब जो कलर आप चाह रहे हैं वो नहीं आएगा। आलूओं का एक ही काम है, तेल को खा जाना है। और हमें क्या करना है, यहाँ पर देखिए तेल को खाने नहीं देना है, गैस को बंद कर देना है और इसे निकाल लेना है। ओ भाई कहाँ जा रही है, यहाँ पे इतना सा करके देखना, थोड़ी सी मेहनत लगेगी। और फिर हमें ये निकाल के क्या करना है, अरे भाई साहब कुछ नहीं करना है, हल्का सा कढ़ाई को टिश्यू पेपर से साफ कर लेना है। तो दोस्तों मैंने सोचा था टिश्यू पेपर से साफ कर लेंगे, पर मैंने नहीं करी है। अब ये जलेगा ना, तब जब जले हुए आलू का फ्लेवर आता है ना, सब्जी बनती है एक नंबर। क्या करेंगे, टू ऑयली वालों पहली फुर्सत में रख लो, हम 3 चम्मच तेल डाल देते हैं, आप पानी डाल देना है। यहाँ पे गैस देखिए हाई फ्लेम पर ही है, गर्म होने देते हैं तेल को। ओ हो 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 भाई साहब तेल भी गर्म हो गया और जो मसाले चिपके हुए थे वो भी जल गए। चलिए टमाटर का पेस्ट, गैस हाई फ्लेम पर ही है, मिला लेते हैं। यार मिर्ची खराब हो गई है यार, अच्छे से नहीं पीसे यार, हमारे कैमरामैन ने अच्छे से नहीं पीसे। क्या करना है, अरे अब मसाले डालने हैं। सबसे पहले जाएगा टमाटर के साथ में नमक, ये इतना, फिर काला नमक इतना, थोड़ी सी हल्दी और भुना हुआ अजवाइन का पाउडर, हमारी कसूरी मेथी। और क्या करना है, मिलाना है पहले। और 1 मिनट हाई फ्लेम पर मिलाने के बाद में 1 बड़ा चम्मच इतना धनिया पाउडर, थोड़ा सा और, उसके बाद में हमारी 1 बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक आधा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च। और क्या करना है, मिला लेना। गैस देखिए हाई फ्लेम पर ही है। तो बोला था ना मैंने को आपको, ये देखिए जो लहसुन प्याज नहीं खाते ना वो ये भी नहीं खाएंगे। अरे भाई दही, लहसुन प्याज नहीं खाते ना वो दही भी नहीं खाएंगे, वो उनको लगता है इसमें भी कीड़े हैं। चलिए हम डाल देते हैं 50 ग्राम दही, 50 से 70-80 ग्राम दही मिला लेते हैं। गैस को करते हैं लो फ्लेम पर। और भाई साहब ये देखिए कटोरी में थोड़ा सा 50 ml पानी, और ये लीजिए साफ कर लेते हैं और डाल देते हैं।
अब अच्छे से एक बार उबाली आने देते हैं। क्या आने देते हैं दोस्तों? उबाली यानी बबल। और गैस को हाई फ्लेम पे कर देते हैं। और जब भी आपकी ग्रेवी तेल नहीं छोड़े तो 2 मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पर ढक कर रख दे, पूरा तेल छोड़ देगी। देखिए दोस्तों उबाली भी आ गई है, लात भी मारने लगी है और देखिए तेल के छींटे भी जा रहे हैं और तेल भी पूरा छोड़ दिया भैया हमारी इस ग्रेवी ने। अब क्या करना है, अरे ये आलू कच्चा आलू डाल लेना है। इतना सा डाल के गैस को लो फ्लेम पे करके मिला लेते हैं और लो फ्लेम पर 2 से 3 मिनट इसे रेगुलर चलाएंगे। अगर मैं दोस्तों आपको गारंटी देता हूं, अगर आपको लहसुन प्याज की याद आ जाए ना तो मेरा नाम बदल लेना। आप चाहें तो दही को भी स्किप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, लेकिन दही डालोगे तो थोड़ा स्वाद आ जाएगा जो दही को अवॉइड करते हैं। अब ये देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, ओ हो हो हो, यहाँ पर पानी डालना है हमें। 2 कप पानी, पूरा 2 कप मिलाना है। ये पानी और ये गया 2 कप पानी। 2 कप पानी डालने के बाद गैस हाई फ्लेम पर और मिला लेना है। तो 10 जनों के लिए मेरे हिसाब से तो तैयार है, बिना लहसुन और बिना प्याज के मस्त आलू की सब्जी। पर मेरे तरीके से अभी तैयार नहीं हुई है, मेरा तरीका अभी बाकी है दोस्तों। तो क्या करेंगे, गैस को करेंगे लो फ्लेम पर और मेरी ढकने वाली प्लेट कहाँ गई, ये रही, और 5 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर ढककर रख देंगे। लो जी दोस्तों, लो फ्लेम पर 5 मिनट हो गए, हाई फ्लेम पे करते हैं और ढक्कन हटा लेते हैं। देखा उबाली नहीं आई ना, पर हाई फ्लेम पे आएगी, हाई फ्लेम पे आएगी, आएगी आएगी, कंफर्म आएगी दोस्तों। अब बिना लहसुन प्याज की दोस्तों तो कलर कैसे आएगा, लेकिन इतना अच्छा कलर है कि खा के देखोगे ना तो ही मजा आने वाला है। अब क्या करना है हमें, अरे 50 ग्राम हरा धनिया डाल देना है। अब जो लहसुन प्याज नहीं खाते, हरा धनिया तो खा सकते हो ना। चलिए मिला लेते हैं। अब एक उबाली आने देते हैं इसके अंदर, बढ़िया सी, बढ़िया सी एकदम खटक खटक करके छींटे मारने वाली, लात मारने वाली उबाली आने देते हैं। ये देखिए दोस्तों कैसे हाई फ्लेम पर उबाली आ गई है। पर दोस्तों यार I am sorry यार दोस्तों, एक चीज डालना भूल गया। क्यों डालना भूल गया? क्योंकि मैंने उसको रख दिया था यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ये तेज पत्ते छुप गए थे। तो चलिए अभी डाल लेते हैं यार दोस्तों, थोड़ा तो फ्लेवर आ ही जाएगा।
ये है लीजिए, उबाली आ गई। अब 50 ग्राम बारीक कटा हुआ हरा धनिया और डाल देते हैं। ये जान है पुदीना और हरा धनिया, ये लीजिए मिला लेते हैं। अब आपको पानी और डालना है तो डाल सकते हैं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। नमक चेक कर सकते हैं, ज़्यादा की गुंजाइश नहीं है, कम की गुंजाइश है। कम होगा तो डाल सकते हैं, ज़्यादा हो जाएगा तो फिर पानी डालना पड़ेगा, स्वाद खराब हो जाएगा। चलिए हाई फ्लेम पर 2 मिनट के लिए ढक कर रख देते हैं। ओ भाई दोस्तों 2 मिनट हो गए, हाई फ्लेम पर बबल बबल करके आवाज आ रही है। हटा लेते हैं ढक्कन। ओए ओ मैया, ओ मैया, ये देखिए ऐसी बिना लहसुन प्याज की आलू की सब्जी अगर कोई बना देना, हाँ तो मैंने बनाई है ना, और कोई क्या बनाएगा। और आप मेरे जैसे बनाओगे ना तो वो बताऊं क्या बोलेंगे, यार मजा आ गया। गैस को करते हैं बंद। अब जो कलर नहीं आया, तेल नहीं छूटा है, क्यों नहीं आया? क्योंकि अभी इसमें जब तक नहीं आएगा, जैसे जैसे ये ठंडी होएगी तो पूरा तेल उभर के आ जाएगा, मजा आ जाएगा दोस्तों। देखो अभी से आने लग गया है। तो ढक के रख देंगे 2 मिनट और नींबू निचोड़ दो जब आप इसे सर्व करें। और अगर प्याज खाते हैं, जो नहीं खाते तो उनके लिए तो नहीं कह रहा हूँ, अगर प्याज खाते तो थोड़ा सा प्याज बारीक कटी हुई डाल के सर्व करो दोस्तों, मजा आने वाला है। तो चलिए दोस्तों आज जो बनाई है बिना लहसुन प्याज की आलू की सब्जी, ये तो मस्त लगती है पूरी के साथ में, बिना पूरी के तो मजा नहीं आएगा। तो मस्त कम तेल वाली पूरी के साथ में खाकर खत्म करते हैं आज की बनी हुई रेसिपी। मेरे चैनल पर आप भी काफी रेसिपी उन्हें देखिए, बनाइए, खिलाइए, तारीफ पाइए, क्योंकि जो मजा खिलाने का है वो खाने का नहीं है। आप गर्म।